Hello friends, welcome to study with crazy Guru. Friends, DRDO Ceptam 10 A&A का एग्जाम जो कि 13 मार्च से 20 मार्च तक इसका एग्जाम चला था, 13 मार्च से 20 मार्च तक, तो इसका रिजल्ट कब आएगा? देखिए, इसका एप्लीकेशन है जो कि छः, ए, फर, ए, छः नवंबर से 7 दिसंबर तक इसका जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो अप्लाई हुआ था। तो बहुत सारे स्टूडेंट थे जो सर एग्जाम कब होगा, एग्जाम कब होगा, तो मैं आपको बताया ही था कि ए, मिडल मार्च में एग्जाम ले लिया जाएगा। और कब ले लिया गया? मिडल मार्च में ही। कब? 13 मार्च से लेके 20 मार्च। तो क्या हुआ, जो बताया था वो हुआ कि नहीं हुआ? तो हुआ। उसके बाद क्या है कि अब स्टूडेंट है जो मैसेज कर रहे हैं, कॉल कर रहे हैं, सर ये बता दो सर, इसी तरह DRDO Ceptam 10 A&A का जो रिजल्ट है वो कब आएगा? तो देखिए, मेरा डेट चेंज नहीं होने वाला है। जो एग्जाम हो गया था उसी टाइम से हम शुरू से ही बोलते आ रहे हैं। क्या बोलते आ रहे हैं कि आपका जो ये रिजल्ट है वो 1 मई से लेके 15 मई के बीच आपको देखने को मिलेगा। 1 मई से 15 मई, सर ये पक्का डेट है क्या? पक्का डेट नहीं है, इसमें प्लस माइनस टेन डेज लेके चलिए। आप बोलिएगा सर ऐसा क्यों बोल दिए, तो ये तो पूरा मई ही हो गया। तो हाँ, क्या है ना कि DRDO Ceptam 10 टेक्नीशियन का रिजल्ट भी आया था, उसका एग्जाम है 6 जनवरी से लेके कब तक चला था, तेरह जनवरी तक। तो उसका रिजल्ट 21 फरवरी को आ गया था। लेकिन उसमें क्या था, मतलब ये समझ के चलिए कि 40 से 45 दिन पे रिजल्ट देने की कोशिश करता है डीआरडीओ, मैक्सिमम 45 दिन मान के चलते उसके 40 से 45 दिन के बीच आपको रिजल्ट देने का कोशिश करता है। लेकिन क्या था, टेक्नीशियन था, उसमें टेंथ प्लस आईटीआई, टेंथ पर जो अप्लाई हुआ था फॉर्म वो टेंथ प्लस आईटीआई बेस पे, ओके, आईटीआई बेस पे। लेकिन ये जो स्टेनोग्राफर हो गया, असिस्टेंट हो गया, फायरमैन हो गया, व्हीकल ऑपरेटर हो गया, ड्राइवर जिसको बोलते हैं, तो ये ड्राइवर में तो ड्राइविंग लाइसेंस डिमांड किया था। लेकिन ये जो फायरमैन है ना, इसमें आपको केवल टेंथ डिमांड किया था। Administrative assistant and store and security assistant में केवल ट्वेल्थ डिमांड किया था। हाँ, अब है जो स्किल टेस्ट में आपको टाइपिंग आना चाहिए। तो बहुत सारे फॉर्म जो अप्लाई हुए थे इस पर, लेकिन उसमें क्या था, फॉर्म कम अप्लाई हुआ था क्योंकि टेंथ प्लस आईटीआई सारे स्टूडेंट के पास नहीं रहता है। लेकिन टेंथ और ट्वेल्थ का डिग्री सबके पास जो ए, ये मार्कशीट रहता है और टेंथ ट्वेल्थ सारे स्टूडेंट किए रहते हैं, ग्रेजुएशन का भी डिग्री सबके पास रहता है। तो क्या है कि आपको ये इसमें फॉर्म अच्छा खासा मतलब नंबर अच्छा आया था। लेकिन ये भी सच है कि फॉर्म जो एग्जाम देने आए थे बंदे वो कम आए थे। ये भी मतलब ये झूठा नहीं है कि एग्जाम सारे लोग दिए थे। आप भी एग्जाम देने गए होंगे तो देखते होंगे वो जो हॉल में बैठे होंगे उसमें बहुत सारे ऐसे अभ्यर्थी जो आपसे एबसेंट थे। तो टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, 1 मई से लेके 15 मई के बीच कभी भी देखने को मिलेगा। लेकिन अगर फॉर्म ज़्यादा थोड़ा आया है नॉन टेक्निकल के अपेक्षा, तो इसमें क्या है कि आपको प्लस माइनस टेन डेज लेके चलना पड़ेगा, लेकिन रिजल्ट जल्द ही आ जाएगा। आप किसी भी डेट। और हाँ सर, आंसर की आएगा क्या? आंसर की तो आंसर की नहीं आएगा। इसमें क्या है कि डायरेक्ट रिजल्ट आएगा। सर ये बता दो कि परसेंटाइल बेस रिजल्ट आएगा या नॉर्मलाइजेशन? तो क्या होगा, नॉर्मलाइजेशन बेस रिजल्ट आएगा, रिजल्ट बढ़ेगा आपको। सर ये डिफरेंस बता दो, नहीं बताएंगे, वो स्पेशल वीडियो ले आएंगे, टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। ये इसमें केवल ये समझ लीजिए कि परसेंटाइल बेस हुआ था जो टेक्नीशियन एग्जाम था ना, उसमें जो रिजल्ट बना था वो परसेंटाइल था, और इसमें जो बनेगा वो नॉर्मलाइजेशन बेस पे बनेगा। ओके, तो टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, उस पर एक स्पेशल वीडियो ले आएंगे। और लास्ट अप्रैल या मई, तो मई में आने की संभावना है। एक मई से पंद्रह मई के बीच कभी भी दस प्लस माइनस टेन डेज लेके चल सकते हैं, इसलिए बोल दिया हूँ। ओके, तो अगर कोई डाउट है तो आप हमें, हाँ, और उसके बाद बोलेगा बहुत सारे student sir cut off, cut off, देखिए कट ऑफ सभी पोस्ट का अलग अलग जाएगा, ये नहीं कि आए हम और एक ही कट ऑफ बता दिए सारे पोस्ट के लिए, ऐसा नहीं है। सबसे कम जाएगा किसका, व्हीकल ऑपरेटर का, क्योंकि इसमें थ्री ईयर मतलब थ्री ईयर का जो एक्सपीरियंस वाला है वो लाइसेंस डिमांड किया है, वो भी एच एम वी, तो इसमें फॉर्म कम अप्लाई हुआ है। उसके बाद Fire Engine Driver का जाएगा, उस सबसे ज़्यादा जाएगा वो किसका जाएगा, फायरमैन का जाएगा और एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट का। ये दोनों का जो कटअप है सबसे हाई रहने वाला है। ओके, तो वीडियो बना है, आप जाके देख सकते हैं, और वो हर एक पोस्ट वाइज वीडियो बनाया गया है। इंग्लिश टाइपिंग का अलग कटअप जाएगा, हिंदी टाइपिंग का अलग जाएगा। क्यों अलग जाएगा? क्योंकि पोस्ट अलग अलग है। देखिए एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट इंग्लिश टाइपिंग का दो सौ पचास पोस्ट है, वह हिंदी टाइपिंग का बारह है, तो दोनों का कटअप सेम कैसे जा सकता है? पोस्ट अलग है तो पोस्ट वाइज कटअप अलग अलग जाएगा ना। उसी तरह देखिए स्टोर असिस्टेंट का एक सौ चौंतीस है, इंग्लिश टाइपिंग का, हिंदी का मात्र चार है, सिक्योरिटी असिस्टेंट का फोर्टी वन है, तो सिक्योरिटी असिस्टेंट का फोर्टी वन है, तो इसका कटअप कैसे जाएगा आपको ये फायरमैन की अपेक्षा? फायरमैन का कितना है, एट्टी सिक्स है, एट्टी सिक्स है, लेकिन इसमें फॉर्म अच्छा मतलब आया था, क्योंकि टेंथ नॉर्मल डिग्री टेंथ मांगा था। ओके, तो ये कारण है कि फायरमैन का कटअप सबसे ज़्यादा रहने वाला है, तो ध्यान दीजिएगा ये चीज़। और उस पर वीडियो बन-, बना दिया गया है, आप जाके वो वीडियो सर्च करके स्टडी विथ के लिखिएगा DRDO Ceptam 10 fireman a cut off study with crazy Guru आ जाएगा खुद। ओके, तो टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। कोई डाउट है तो नीचे कमेंट में पूछ सकते हैं। हमारे टेलीग्राम ग्रुप में नहीं ज्वाइन किए हैं तो टेलीग्राम ग्रुप में ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि जो भी, और हाँ चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पे information plus education equal to selection. शुरू से ही DRDO Ceptam 10 का जो नोटिफिकेशन आया है, जो भी नोटिफिकेशन, जैसे सीआरपीएफ ड्राइवर का भी चल रहा है, सीआरपीएफ में नौ हज़ार प्लस पोस्ट के लिए अभी फॉर्म अप्लाई हो रहे हैं, तो उसका अभी इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं। उसके बाद एजुकेशन, एजुकेशन नहीं देंगे तो एग्जाम कैसे क्वालिफाई कीजिएगा। एजुकेशन और टाइम टू टाइम इन्फॉर्मेशन मिलेगा तब ना आप सही रास्ते में जाइएगा, तो आपका सिलेक्शन कोई रोक लेगा नहीं ना। तो इसी बेस पे काम कर रहा है। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।